हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? Welcome back to Super Concept Classes. तो जैसे कि हम सभी जानते हैं, कल से Class 12 English core का जो एग्ज़ाम है वो स्टार्ट होने वाला है। तो आज हम लोग फटाफट से Class 12 का जो पैसेज है उसको रिवाइज कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। तो देखिए बच्चों, इसमें जो हमारा पहला पैसेज है वो लैंग्वेज के बारे में दिया हुआ है, ठीक है। और इसमें टोटल छः क्वेश्चन है, ठीक है, एक से लेके छः क्वेश्चन है, ठीक है ना। Read the following passage and answer question from one to six, ठीक है। तो इसको आप लोग अच्छे से पढ़िएगा घर में ताकि आप लोग का भी रिवाइज हो, ठीक है। और चलिए तब तक हम लोग क्वेश्चन आंसर बनाते हैं। तो ये हम लोग का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है पैसेज से, ठीक है ना। देखिए बच्चों, आप लोग को सब्जेक्टिव के साथ जो है ऑब्जेक्टिव को भी ध्यान में रखना है, ठीक है। तो देखिए हमारा पहला क्वेश्चन है, language is a wonderful gift given to dash, ठीक है। लैंग्वेज एक बहुत ही वंडरफुल गिफ्ट है जो किसको दिया गया है। तो हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए है मैन, ऑप्शन बी है एनिमल, ऑप्शन सी है प्लांट्स, या फिर ऑप्शन डी है सुपरमैन, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा कि लैंग्वेज जो है वो मैन को दिया गया है, मनुष्य को दिया गया है, ठीक है। तो ऑप्शन ए जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when rabbit see on enemy it, बोल रहा है कि जब रैबिट एनिमी को देखता है, ठीक है, तो वो क्या करता है। तो वो क्या करता है ना, bobs its tails up and down, ठीक है, अपनी पूंछ को ऊपर नीचे हिलाता है, ठीक है। तो ऑप्शन ए जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, a dash bark when strangers come near, ठीक है। जब स्ट्रेंजर्स सामने आते हैं तो कौन बार्क करता है। तो इसका सिंपल है, बार्क मीन्स क्या होता है, भौंकना होता है। तो कौन भौंकता है, डॉगी भौंकता है जब कोई स्ट्रेंजर सामने आता है ना। तो ऑप्शन बी जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, no animal possesses the gift of, ठीक है, एनिमल्स के पास ये उपहार नहीं है, तो कौन सा उपहार नहीं है। तो ऑप्शन ए है राइटिंग, ऑप्शन बी है टॉकिंग, ऑप्शन सी है वेलिंग, या फिर ऑप्शन डी है लैंग्वेज। तो वेरी सिंपल, कौन सा उपहार नहीं है, तो लैंग्वेज का उपहार नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शन डी जो है ये हम लोग का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when a bee sees food it communicates to other bees by, मतलब जब एक बी फूड देखती है, खाना देखती है, तो वो दूसरे बी से कैसे कम्युनिकेट करती है, तो डांसिंग के थ्रू करती है, ठीक है। तो ऑप्शन बी जो है ये हम लोग का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in the passage the word caution means, ठीक है, कॉजन मीन्स इसमें आ, इसका मतलब क्या है, तो वो हो जाएगा वॉर्न, ठीक है, यानी कि सावधानी। तो ऑप्शन सी जो है ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए बच्चों, हम लोग का जो नेक्स्ट पैसेज है ये बुक के बारे में दिया हुआ है, ठीक है। तो आप लोग वीडियो को रोक कर इस पैसेज को अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए तब तक हम लोग क्वेश्चन आंसर की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, for the majority of people बुक रीडिंग इज डैश, ठीक है, मतलब मेजोरिटी ऑफ पीपल के लिए बुक रीडिंग जो है वो क्या है, तो वो है एन इंजॉयबल इंटेलेक्चुअल एक्सरसाइज, ठीक है। तो ऑप्शन ए जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है books are helpful for dash, ठीक है, बुक्स आर, बुक्स जो है वो हेल्पफुल होते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन ए है रिपोर्टिंग रिसर्च रिजल्ट्स, ठीक है, ऑप्शन बी है spreading progressive view on vital matters, ठीक है, ऑप्शन ऑप्शन सी है स्टडिंग फॉर एग्जाम्स, ठीक है, और ऑप्शन डी है ऑल ऑफ द अबव। तो देखिए हम सभी जानते हैं इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव हो जाएगा, है ना। तो ऑप्शन डी जो है ये करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following sentence is not true, ठीक है, इन चारों में से हम लोग को बताना है कि कौन सा सेंटेंस ट्रू नहीं है। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा ना, human labour has not contributed to development of books, ठीक है, ये ऑप्शन सी जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये जो स्टेटमेंट है ये ट्रू नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। बुक्स कंट्रीब्यूट टू, ठीक है, डैश, बुक्स किसको कंट्रीब्यूट करता है, ऑप्शन ए है फाइनेंशियल एडवांसमेंट, ऑप्शन बी है फिजिकल एडवांसमेंट, ऑप्शन सी है मेंटल एंड स्पिरिचुअल एडवांसमेंट, ठीक है, और ऑप्शन डी है all of the all of the above. तो वेरी सिंपल हम लोग जानते हैं इसका आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव, ठीक है, ऑप्शन डी जो है करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the word dash in para two means ornamentally, ठीक है, मतलब पैराग्राफ टू में आ, कौन सा वैसा वर्ड है जिसका मतलब है ऑर्नामेंटली यानी कि सजावटी, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा डेकोरेटिवली, ठीक है, तो ऑप्शन सी जो है ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन है choose a suitable title for the passage. Passage के लिए हम लोग को एक सुटेबल टाइटल देना है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा ह्यूमन एडवांसमेंट, ठीक है, तो ऑप्शन डी जो है ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए बच्चों ये जो नेक्स्ट पैसेज है ये एक स्टोरी के जैसा है, ठीक है, मैं इसका जो स्क्रीनशॉट है ये लगा देती हूँ, आप लोग वीडियो को रोक रोक के पूरा पैसेज जो है एक बार ज़रूर से पढ़ लीजिए, ठीक है। उसके बाद हम लोग चलते हैं क्वेश्चन आंसर की ओर। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है what had the man anchored at the rocky coast of the island, ठीक है, आदमी ने द्वीप के चट्टानी तट पर क्या लंगर डाला था, ठीक है, क्या डाला था लंगर, तो वो अपनी बोट को, ठीक है, तो ऑप्शन सी जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है what had impelled the man to visit the island, आदमी को द्वीप पर जाने के लिए किसने प्रेरित किया, ठीक है, तो ऑप्शन ए है सिंपल क्यूरोसिटी, ऑप्शन बी है love of adventure, option C है सर्च ऑफ फूड और ऑप्शन डी है बोथ ए एंड बी। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा बोथ ए एंड बी, ठीक है, यानी कि ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है when did the man set to sail for the island, ठीक है, आदमी जो है वो द्वीप के लिए कब रवाना हुआ, तो इन द मॉर्निंग, ठीक है, मॉर्निंग में रवाना हुआ, तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the man could taste salt on his lips as the fine sea spray rose up and fell and his teeth were चैटरिंग विथ, ठीक है, तो किससे चैटरिंग कर रहे थे उसके टीथ, तो कोल्ड से, ठंड से, ठीक है। तो ऑप्शन बी जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है where did the man stop the to regain his breath, ठीक है, मतलब वो कहाँ पे रुका अपनी सांसों को दोबारा अच्छे से लेने के लिए, तो बाय अ ट्री, ठीक है, एक ट्री के पास रुका। तो ऑप्शन सी जो है ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है choose the correct word for forced which means same as in the passage, ठीक है, पैसेज में फोर्स का मतलब करेक्ट वर्ड खोजना है जो उसका सेम सेम है, ठीक है, तो वो क्या हो जाएगा, इम्पल्ड हो जाएगा, ठीक है, तो ऑप्शन डी जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है choose the correct meaning of the word choppy are used in the passage, ठीक है, इसका करेक्ट मीनिंग खोजना है जो पैसेज में यूज किया गया है, तो वो हो जाएगा रफ, ठीक है, ऑप्शन ए, तो ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए बच्चों हमारे नेक्स्ट पैसेज है ये कोकोनट के बारे में, ठीक है, मतलब कोकोनट जो नारियल है उसी का ये पैसेज दिया हुआ है, ठीक है। तो ये आप लोग इसको, मैं इसको स्क्रॉल डाउन कर देती हूँ, आप लोग इसको अच्छे से पढ़ लीजिए, ठीक है। चलिए अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन की ओर। तो फर्स्ट क्वेश्चन है इससे, where are the coconuts grown, ठीक है, कोकोनट्स कहाँ ग्रो करते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा उष्णकटिबंधीय क्षेत्र पर, ठीक है, यानी कि ट्रॉपिकल रीजन्स, ठीक है, ऑप्शन ए जो है ये करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, what does the coco word mean, ठीक है, वर्ड कोको मीन यानी कि जो कोको वर्ड जो है इसका मीनिंग क्या होता है, तो ऑप्शन ए है स्कल, ऑप्शन बी है हेड, ऑप्शन सी है मीट, या फिर ऑप्शन डी है बोथ ए एंड बी। तो देखिए इसका मतलब होता है स्कल और हेड दोनों, ठीक है, तो बोथ ए एंड बी यानी कि ऑप्शन डी जो है ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which part of the coconut is used extensive extensively for cooking and flavouring, ठीक है, कौन सा पार्ट यूज किया जाता है, तो वो है मीट, ठीक है, तो ऑप्शन डी जो है ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the coconut earn the nickname ghost because, मतलब कोकोनट को घोस्ट नाम क्यों दिया गया है, क्योंकि इस ये जो है ना ये एक फेस के जैसा दिखता है, है ना, आप लोग भी देखे होंगे। तो आंसर क्या हो जाएगा, इट रिजेंबल्स अ फेस, ठीक है, एक फेस के जैसा ये दिखता है, तो ऑप्शन बी जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है choose the most appropriate title for the given passage. इस पैसेज के लिए एक परफेक्ट टाइटल क्या हो जाएगा, तो वो हो जाएगा कोकोनट अ फ्रूट, ठीक है, तो ऑप्शन बी जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब जो हमारा नेक्स्ट पैसेज है ये दिया हुआ है चिपको आंदोलन के बारे में, ठीक है, तो आप लोग वीडियो को रोक कर इसको अच्छे से पढ़ लीजिए, ठीक है। देखिए यहाँ तक है, तो चलिए अब हम लोग क्वेश्चंस बनाते हैं।
तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है इस पैसेज से, which of the following statement is not true, ठीक है, एज पर द पैसेज, मतलब पैसेज के अनुसार इसमें से इन चारों में से कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है, ठीक है। तो आप लोग जब पैसेज पढ़िएगा तो पता चलेगा कि इसमें जो सी नंबर है ना, the first recorded event of Chipko took place in Jodhpur in 1931, ये जो स्टेटमेंट है ये सही नहीं है, ठीक है। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the movement practices the Gandhian methods of, ठीक है। तो इसमें पहला दिया हुआ है नॉन वायलेंट रेजिस्टेंस, ऑप्शन जो दूसरा दिया है वो है सत्याग्रह, तीसरा जो है वो है सिविल डिसओबीडियंस, ठीक है, और चौथा जो है वो है नॉन कॉरपोरेशन, ठीक है। तो हम लोग बताना है इसमें से कौन राइट होगा। तो देखिए जो बोथ टू एंड फोर है ना, यानी कि सत्याग्रह और नॉन कॉरपोरेशन, ठीक है, ये दोनों हमारा राइट हो जाएगा। तो ऑप्शन सी जो है ये करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है where did Chipko movement start, कहाँ स्टार्ट हुआ था चिपको आंदोलन, तो पंजाब रीजन, ठीक है। तो ऑप्शन सी जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the landmark event of Chipko movement took place on 26 March 1974 in, ठीक है, कहाँ हुआ था, तो गढ़वाल में हुआ था, ठीक है। तो ऑप्शन बी जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the Chipko movement received the right livelihood award in, तो चिपको मूवमेंट को राइट लिवलीहुड अवार्ड कब मिला था, तो 1987 में मिला था, ठीक है। तो ऑप्शन सी जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the first recorded event of Chipko movement took place in, ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा खेजराली, ठीक है। तो ऑप्शन ए जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which word is in the paragraph mean same as attend to is dash, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा एड्रेस, ठीक है, एड्रेस हो जाएगा, ऑप्शन डी जो है ये करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसी के साथ बच्चों हमने इस वीडियो में पूरे पांच पैसेज रिवाइज किए, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं फाइव पैसेज के साथ। तो चलिए बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।